हाई गाईज वेल्कम बेक टो मैं चानल लिचेश मेरा ब्लोग और नया हो लिच्छा तो गाईज खाना खाने के बाद हमने किया थोड़ी देर रेस्ट उसके बाद हम तयार हो गए मंदिर जाने के लिए और आप देख सकते हो कि मैंने और मेरी हस्बेन ने महाकार वाली टीशिट पहनी हुई है जो कि मैंने ओनलाइन मंगाई हुई थी टी शिट का मेटेरियल भी बहुत ज़्यादा अच्छा है हुआ था और साइज भी आप देख सकते हो कि बहुत ज़्यादा पॉफेक्ट थी दोनों के लिए हमने थोड़ी सी पिक लिक करी और उसके बाद हम निकल गए मंदे जाने के लिए कि बहुत बखुआ कि दोड़ी सी पिक कि लिए भी आप देख सेख सेग सेग ज़्यादा अच्छा है उजयन में इस शौप पे गरम दूद और रबडी बहुत ज़्यादा फेमस है ज़्यादा शाम नहीं हुई थी तो दूद अभी बनना स्टार्ट नहीं हुआ था तो हमने खाई रबडी जो कि बहुत ज़्यादा टेस्टी थी हम गनेज पक्ष में पहली बार उजयन आई हुए थे तो हमें उजयन के भी गनेजी के दर्शन करने को मिले अब हम मंदिर के बहुत ही ज़्यादा पास बहुत चुके थे और यहाँ पे आप देख सकते हो कि कितना बड़ा पंडाल लगा हुआ है गनेजी का दूर से तो गनेजी आपको सिर्फ ग्रीन कलर के नजर आ रहे होंगे लेकिन जब हमने पास से देखा तो गनेजी पूरे मूर पंग के बने हुए थे जो की बहुत ही विशाल और बहुत ही सुन्दर लग रहे थे यहाँ पर गनेजी का नाम भी लिखा हुआ था और आप देख सकते हैं कि गनेजी का नाम है महाकाल के युवराज तो गाइस मेरे साथ आप भी दर्शन कर लीजिए महाकाल के युवराज जी का देन गनेजी के पास ही बड़ी सी स्क्रीन लगी वी थी जहाँ पर महाकाल जी का लाइव दर्शन चल रहा था हम मंदिर जाने से पहले ही स्क्रीन के पास थोड़ी देर खड़े होके हमने मंदिर के अंदर का महाकाल जी का लाइव दर्शन भी कर लिया आप देख सकते हैं कि अभी पूरी शाम हो चुकी है और हम जा रहे हैं मंदिर आगे के व्लोग के लिए प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा बाइ